हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस लेक्चर में हम समांतर श्रेणी के n पदों के योगफल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आज के इस लेक्चर में हम फार्मूले का डेरिवेशन करेंगे, साथ ही साथ इस फार्मूले के बिहाफ पर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और आप लोगों को इसके बिहाफ पर आज टास्क भी प्रोवाइड कराया जाएगा जो आप लोगों को कंप्लीट करना है। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है कि आज का हमारा ये लेक्चर समांतर श्रेणी का फिफ्थ लेक्चर होने वाला है। इसके पहले फोर्थ लेक्चर मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूं। आशा करते हैं कि आप सभी लोगों ने उन सभी के सभी लेक्चर्स को ज़रूर से ज़रूर देखा होगा। नहीं देखा होगा तो चैनल पे प्लेलिस्ट बन चुकी है, साथ ही साथ इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में आपको उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप प्रीवियस सभी के सभी लेक्चर्स को देख करके अपनी कॉपी को कंप्लीट कर लीजिए। आइए डियर स्टूडेंट्स, आज के इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा समांतर श्रेणी के n पदों का योगफल। आइए समझते हैं क्या होता है, इसका डेरिवेशन करते हैं। टॉपिक है डियर स्टूडेंट्स समांतर श्रेणी के n पदों का योग, n पदों का योग बोलिए या योगफल बोलिए, बात एक ही है। Sum of n terms of AP. ध्यान दीजिएगा क्या है dear student, sum of n terms of AP, समांतर श्रेणी के n पदों का योगफल। इसका पहले मैं आपको समझाऊं कि मतलब क्या होता है, फिर इसके फार्मूले का डेरिवेशन करेंगे। जैसे डियर स्टूडेंट्स, मान लीजिए हमारे पास कोई एपी है, थ्री है, फाइव, फिर सेवन, फिर नाइन, फिर इलेवन एंड सो ऑन। ये हमारे पास कोई एपी है। अगर इस एपी का हमें कहा जाए कि हंड्रेड टर्म फाइंड करिए या फिफ्टीथ टर्म फाइंड करिए, मीन्स इसका पचासवां पद ज्ञात कीजिए या सौवां पद ज्ञात कीजिए, तो हमारे पास फार्मूला है डियर स्टूडेंट्स कौन सा, T N equal to A plus N minus one into D. अगर लास्ट से कोई पद निकालना चाहते हैं तो T N equal to L minus N minus one into D, ये हम लोग फार्मूला यहाँ पर यूज कर लेते हैं। और अगर कोई कहता है कि इसका लास्ट टर्म निकालो तो L equal to A plus N minus one into D. ये थ्री फार्मूले हम लोग प्रीवियस क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं, इनका यूज करके उसको हम फाइंड कर सकते हैं। लेकिन अब बात ये उठती है डियर स्टूडेंट्स कि अगर कहा जाए कि इसके टेन टर्म का सम फाइंड करिए, मतलब दस पदों को जोड़िए, तो इन सब के बीच में प्लस का साइन लगाया जाए और सबको जोड़ा जाए। अब सबको जोड़ना नॉट इजी प्रोसेस. अगर सारे टर्म्स को ऐसे डायरेक्टली ऐड किया जाए, डायरेक्टली उनको जोड़ा जाए, तो उसको जोड़ने में काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूम होगा और गलती होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो किसी भी एपी के कई सारे टर्म्स का सम फाइंड करने के लिए हम जिस फार्मूले का यूज करते हैं उसी को बोलते हैं sum of n terms of AP. आइए समझते हैं कि हम लोग किस तरीके से इस फार्मूले का डेरिवेशन कर सकते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आइए बात करिए।
अब आप देखो यहां पर आप कहोगे चूंकि एपी का व्यापक पद, ध्यान देना सभी लोग, व्यापक पद, एपी के व्यापक पद की हम बात करें जिसको हम बोलते हैं general term of AP, general term of AP, ठीक है, general term of AP. AP का जो जनरल टर्म होता है डियर स्टूडेंट्स, ये सबको याद हो चुका होगा। ए होगा, ए प्लस डी होगा, ए प्लस टू डी होगा, ठीक है, ए प्लस थ्री डी होगा and dot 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 last में एल लिखा जाता है। लास्ट में इधर से कम करके यहाँ एल लिख सकते हैं और एल के पहले एल माइनस डी आएगा, इसके पहले एल माइनस टू डी आएगा, ये आपको पता है, डॉट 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 बीच में बहुत सारे टर्म्स आएंगे। ये हमारे एपी का जनरल टर्म होता है। अब हमें क्या करना है, इन सारे टर्म्स का सम फाइंड करना है, मीन्स इन सारे टर्म्स को जोड़ना है, इन्हें ऐड करना है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इन सब के बीच में प्लस का साइन लगा देना चाहिए, क्योंकि इन्हीं सबको हमें क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, ऐड करना है। ये सब हमने यहाँ पर ऐड कर लिया। अब इन सब को ऐड करने के लिए जो साइन यूज करेंगे वो होगा बच्चों एस एन। क्या होगा, एस एन, मतलब इसके एन पदों के योगफल को एस एन से रिप्रेजेंट किया जाएगा, Sum Of n terms जिसको हम लोग बोलेंगे। अब एक बात ये समझिए, जैसे डियर स्टूडेंट्स हमारे पास नंबर है वन, टू और थ्री, ऐसे प्लस करें या थ्री टू वन लेकर के प्लस करें, दोनों का मतलब एक ही है, क्योंकि एडिशन जो होता है वो कम्यूटेटिव होता है, वो क्रम विनिमय नियम का पालन करता है। तो इसलिए इसको हम चाहें तो एस एन इक्वल टू उधर से लिख दीजिए, एल लिखिए प्लस यहाँ एल माइनस डी लिखिए और यहाँ एल माइनस टू डी लिख दिए और plus dot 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 plus यहाँ पर जो होगा बच्चों वो ए प्लस टू डी आ जाएगा और यहाँ ए प्लस डी आ जाएगा और यहाँ पर बच्चों ए आ जाएगा। हमने केवल क्रम बदल करके उसको लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को बच्चों यहाँ पर जोड़ेंगे, ठीक है, क्या लिखेंगे, जोड़ने पर एडिंग फर्स्ट एंड सेकेंड। जब दोनों को ऐड करेंगे तो देखिए हमें क्या रिजल्ट मिलता है, ध्यान से समझिएगा। ये है डियर स्टूडेंट्स एस एन, ये है S N, S N S N two S N हो जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे टू एस एन। अब जब इसको ऐड करोगे देखो यहाँ पर ए प्लस एल आएगा एक बार, और यहाँ डी से डी कैंसिल होकर के यहाँ पर भी ए प्लस एल बचेगा, और यहाँ पर टू डी से टू डी कैंसिल होकर के क्या बचेगा, एल प्लस ए बचेगा, और प्लस डॉट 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 यहाँ पर भी टू डी से टू डी कैंसिल होगा तो एल प्लस ए बचेगा, ए या ए प्लस एल का हो, ठीक है। यहाँ कैंसिल होकर के ए प्लस एल बचेगा, ए प्लस एल ही लिखो, एक क्रम में लिखेंगे तो सही होगा। और यहाँ पर भी ऐड करेंगे बच्चों तो ए प्लस एल आप लोगों को मिल जाएगा। तो आपने देखा कि जब हम इन सब को ऐड किए तो सब जगह डी से डी कैंसिल होकर के हर जगह हमें ए प्लस एल मिल गया है। अब आप देखिए ये ए प्लस एल कितनी बार मिला है, देखो ध्यान से, one two three four dot dot dot, how many terms, n terms. आप सोचो एक ही नंबर को अगर हम दस बार ऐड करना चाहते हैं, चाहे उसको दस बार ऐड करें, दस बार जोड़ें या दस से गुणा कर दें, तो इसको कितनी बार ऐड किया जा रहा है, एन टाइम्स। तो इसलिए इसको हम two S N equal to N A plus L बच्चों लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि ये एन बार जोड़ा जा रहा है। तो एस एन क्या हो जाएगा, एन बाई टू होगा और ए प्लस एल होगा। ये बच्चों किसी समांतर श्रेणी के n पदों के योगफल का सूत्र होता है, S N is equal to N by two A plus L. अब देखो इसके अतिरिक्त और भी इसके फार्मूले बनाए जा सकते हैं, आइए समझते हैं कैसे। आपको यहां पर क्या मिला है, आपको मिला है एस एन इक्वल होगा N by two A plus L के, ये फार्मूला तो आपको मिल ही चुका है। अब देखिए सिंस एल जो होता है बच्चों, एल वो टी एन के भी क्या होता है, इक्वल होता है। अगर किसी एपी में टोटल एन टर्म्स ही हैं तो लास्ट टर्म जो होगा वो एंथ टर्म के क्या होता है, इक्वल होता है। तो देयरफॉर आपको एस एन इक्वल टू एक फार्मूला मिलेगा N by two A plus T N, A plus T N, ये दूसरा फार्मूला बनेगा और ये पहला फार्मूला बनेगा। समझ में आ रहा है? अगेन फिर से देखिए, फिर देखिए अगेन सिंस टी एन जो है वो होता है A plus N minus one into D, बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हो। देयरफॉर ये वैल्यू यहां पुट करोगे तो S N equal to N by two होगा और ए होगा, जहां टी एन होगा वहां A plus N minus one into D put कर दीजिए तो आपको मिलेगा S N equal to N by two. देखो ए और ए कितना हो गया, two A plus N minus one into D. ये भी जो है किसी एपी के एन टर्म्स के सम को फाइंड करने का फार्मूला होता है। अर्थात एपी के एन टर्म्स को फाइंड करने के थ्री फार्मूले हो गए आपके पास, जहां जो प्रॉपर होगा, जहां जो सही होगा उस फार्मूले का यूज वहां पर किया जाता है। थ्री फार्मूले कौन हो गए dear students, S N is equal to N by two A plus L. इसको हम तब यूज करेंगे जब number of terms, first term और लास्ट टर्म पता होगा, तब इसको हम लोग यूज करेंगे। S N equal to N by two A plus T N कब यूज करेंगे, जब हमें एन टर्म पता होगा तब, और S N equal to N by two two A plus N minus one into D तब पता करेंगे जब हमें डी पता होगा, जब हमें ए पता होगा, जब एन। कहने का मतलब यह है कि अगर हमें डी नहीं पता होगा तो उस सिचुएशन में इन दोनों में से कोई एक फार्मूला हम लोग यूज करेंगे जो हमारे लिए प्रॉपर होगा। तो यह था हमारे समांतर श्रेणी के एन पदों के योगफल का डेरिवेशन और उसका फार्मूला। आइए कंक्लूजन निकालते हैं और इसके बिहाफ पे डियर स्टूडेंट्स कुछ क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करते हैं जिससे हमारा ये अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जब इसके बिहाफ पर हम लोग कुछ क्वेश्चंस डियर स्टूडेंट्स सॉल्व कर लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है डियर स्टूडेंट्स।
आराम से समझते चलिएगा बढ़िया से। और अभी तक लेक्चर को लाइक नहीं किए हो तो लाइक कर दो और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ लेक्चर को शेयर जरूर से जरूर कर दीजिए। क्या कंक्लूजन निकला है डियर स्टूडेंट्स, हमें क्या क्या फार्मूला मिला है? एक मिला है S N equal to N by two A plus L sum of n terms of A P, ये पहला फार्मूला मिला है। सेकेंड हमें मिला है S N equal to N by two A plus T N, ये भी sum of n terms of G P है। ठीक, थर्ड हमें मिला है S N equal to N by two two A plus N minus one into D. ये थ्री फार्मूले हम लोगों ने अभी अभी डिराइव किए हैं, बाकी इसके पहले जो हम लोग पढ़े थे उसका तो यहाँ पर यूज होता ही रहेगा। आज का टॉपिक ये है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लिख दिया, आप बार बार देखेंगे तो आपको ये फार्मूले आसानी से लर्न हो जाएंगे। ठीक है, आइए अब हम लोग चलते हैं अपने एक्सरसाइज पर। Dear students, exercise two, I hope आप सभी लोगों के पास पीडीएफ होगी जिस बुक से मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूं। अगर आपके पास पीडीएफ नहीं है डियर स्टूडेंट्स तो आज इसी लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में आपको अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए और वहां से इस बुक की पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिए, जिससे आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करने में प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि हम कितना भी अच्छे से पढ़े हों, जब तक हम क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करते हैं तब तक हमारे कंसेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं होते हैं। आइए डियर स्टूडेंट्स समझते हैं हम लोग अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस एक्सरसाइज सेकेंड के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ करा एक समांतर श्रेणी है, ध्यान दो डियर स्टूडेंट, करें समांतर श्रेणी क्या है देख लीजिए, थ्री है प्लस सिक्स है प्लस नाइन है प्लस ट्वेल्व है plus dot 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 plus one hundred fifty है, का योगफल ज्ञात कीजिए। ध्यान रखिए लिखा है का योगफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। ये हमारे पास एक एपी दी गई है और इसका हमें योगफल ज्ञात करना है। अब देखो ध्यान से, उपरोक्त एपी में क्या क्या पता है पहले हम लोग लिखेंगे। उपरोक्त एपी में प्रथम पद डियर स्टूडेंट्स आपको थ्री दिख रहा है, अंतिम पद आपको 150 दिख रहा है, और अगर हम डी की बात करें तो तीन तीन का अंतर चल रहा है, ये मिल रहा है। अब हमें इन सारे टर्म्स का सम फाइंड करना है, तो हम यहां पर फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं S N is equal to N by two A plus L. ये फार्मूला हम लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें नंबर ऑफ टर्म्स पता होना चाहिए। It means हमें एन की वैल्यू नोन होनी चाहिए, जो कि हमें पता नहीं है। तो आइए एन की वैल्यू फाइंड करते हैं। पहले हमें एन चाहिए, देन हमें क्या चाहिए, एस एन चाहिए। यही तो मतलब हुआ।
तो देखिएगा L equal to one fifty given है, तो L का फार्मूला होता है A plus N minus one into D, ये होता है। अब A की वैल्यू हमारे पास कितनी है, थ्री, N की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, D की वैल्यू भी कितनी है बच्चों, थ्री ही है, इज इक्वल टू 150 हो गया। अब यहाँ n minus one into three is equal to one hundred forty seven बचा, तो n minus one equal to one forty seven by three हो गया, थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो n is equal to आपको यहाँ पर फिफ्टी मिल जाएगा। तो n की वैल्यू हम लोगों ने फाइंड कर लिया। नाउ अब आपको इसका सम निकालना है। Now S N equal to formula होता है dear students N by two A plus L, इस फार्मूले को हम अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर N by two two A plus N minus one into D भी अप्लाई कर सकते हैं। कौन सा, ये वाला S N equal to N by two two A plus N minus one into D, इसको भी हम अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें लास्ट टर्म पता है तो ये वाला फार्मूला यूज करना हमारे लिए ज़्यादा आसान होगा, ज़्यादा इजी होगा, इसलिए मैं इसको यूज कर रहा हूं। S N equal to N की वैल्यू कितनी आई है फिफ्टी अपान ए की वैल्यू कितनी है थ्री और एल की वैल्यू है बच्चों वन हंड्रेड फिफ्टी। तो इसको सॉल्व करो, एस एन इक्वल टू ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, इंटू में वन फिफ्टी थ्री हो जाएगा, है ना। अब इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस चौका सौ, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है। एक सौ पच्चीस में जब जोड़ेंगे सात तो एक सौ बत्तीस आएगा, और पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस में तेरह जब जोड़ेंगे तो आपको मिल जाएगा अड़तीस, थ्री एट टू फाइव। ये डियर स्टूडेंट्स आपका यहाँ पर आंसर आना चाहिए, थ्री एट टू फाइव ये आपका आंसर आना चाहिए और एकदम करेक्ट आंसर है, यही आंसर आ भी रहा है। ठीक है, तो फटाफट से इस क्वेश्चन को नोट करिए, आप लोग समझ भी गए होंगे। चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और जो क्वेश्चन नंबर सेकेंड है डियर स्टूडेंट्स वो लगभग लगभग ऐसा ही क्वेश्चन है जिसको मैं आप लोगों को टास्क के फॉर्म में दूंगा और उसको आप लोगों को क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, सॉल्व करना है। ठीक है, आइए चलते हैं, देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या है और वो आप लोगों के लिए टास्क रहेगा, उसको आप लोग करेंगे। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन देखिए डियर स्टूडेंट्स, कह रहा है समांतर श्रेणी। ठीक, समांतर श्रेणी क्या है ये समांतर श्रेणी? समांतर श्रेणी हमारी है four whole one by two, five whole one by two, six whole one by two, ठीक है, प्लस लगा हुआ है इसमें, plus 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 and dot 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 one eighty whole one by two का योगफल ज्ञात कीजिए, का योगफल ज्ञात कीजिए। सेम क्वेश्चन है ना, प्रथम पद, सार्वांतर और अंतिम पद। ये प्रथम पद हो जाएगा, सार्वांतर मिल जाएगा और अंतिम पद मिल जाएगा। जैसे अभी मैंने सॉल्व किए, पहले पदों की संख्या निकालेंगे, उसके बाद n पदों के योगफल का फार्मूला अप्लाई करके क्वेश्चन को हम लोग डियर स्टूडेंट्स क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे। तो ये क्वेश्चन हमारा आसान है, इसको आप लोग सॉल्व करेंगे, ये आज के टास्क में रहेगा, ठीक है, टू डेज टास्क, इसको सॉल्व करिएगा और कमेंट सेक्शन में डियर स्टूडेंट्स इसका आंसर मुझे ज़रूर बताइएगा, तभी मुझे विश्वास होगा कि आप लोगों ने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या है डियर स्टूडेंट्स, कहने की समांतर श्रेणी अर्थात एपी लिख देते हैं, two whole one by three comma one by three comma minus two whole one by three dot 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 के अट्ठारह अट्ठारह पदों का योगफल, ठीक है, योगफल ज्ञात कीजिए। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है। हमारे पास एक एपी दी गई है, हमें क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, इस एपी के 18 पदों का योगफल ज्ञात करना है। तो दी गई एपी में, या ऐसे लिख सकते हैं in above AP, in above AP, जो हमें एपी दी गई इसका पहला पद कितना है बच्चों, two whole one by three, जिसको हम लोग तीन दूना छः एक सात बटे तीन लिख सकते हैं। अब डी अगर हम निकाला, हमें निकालना है तो कैसे निकलेगा, एक बटे तीन में से सात बटे तीन हमें माइनस करना पड़ेगा, तो d equal to minus four by minus यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस सिक्स बाई थ्री, तो डी इक्वल टू कुल मिला के माइनस टू आ जाएगा। समझ में आ रही बातें, ये आपका आ जाएगा माइनस टू। समझ आया, डी आ गया, ए आ गया, नंबर ऑफ टर्म्स आपको 18 बताया ही जा रहा है। अब आप एस एन फार्मूला लगा दो, S N equal to N by two, two A plus N minus one into D, ये फार्मूला हम लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो जब एस एटीन करोगे तो यहाँ एटीन बाई टू आएगा, टू ए, ए का मतलब वैल्यू पुट करिएगा, two into seven by three हो जाएगा, plus eighteen minus one into D की वैल्यू माइनस टू हो जाएगी। सॉल्व करते हैं, देखिए क्या आएगा, यस एटीन इक्वल टू यहाँ पर कितना बचेगा स्टूडेंट्स, नाइन बचेगा, यहाँ पर आपका फोर्टीन बाई थ्री बचेगा, और यहाँ सेवनटीन टू जा थर्टी टू माइनस सत्रह दूना चौंतीस थर्टी फोर बचेगा। तो S eighteen equal to nine into यहाँ पर फोर्टीन माइनस, इसको करिए मल्टीप्लाई, तीन चौक बारह, तीन त्रिका नौ एक दस, एक सौ दो हो गया, बटे में तीन हो गया, तीन त्रिका नौ यहाँ कट गया, तो यस एटीन, एटीन फाइंड कर रहे हैं, equal three into fourteen minus कर लेंगे जब आप लोग इसमें से, तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर एटी एट, एटी एट है ना, अट्ठासी दो नंबर, ठीक है। अब इसको आप वो भी माइनस से मिलेगा, यस एटीन इक्वल टू तीन अट्ठे चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस दो छब्बीस, माइनस टू हंड्रेड सिक्सटी फोर। ये डियर स्टूडेंट्स आपका क्या आना चाहिए आंसर। आइए चेक कर लेते हैं कि कितना आंसर आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट है, ये आपका यही आंसर आ रहा है। तो बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन था, केवल फार्मूला हमें अप्लाई करना था। अभी हम बहुत ही आसान आसान से क्वेश्चन पर चर्चा कर रहे हैं और उन्हें हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। अब ऐसे डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर फोर है, आपके पास बुक होगी, ठीक है, आपके पास बुक होगी तो आप लोग क्वेश्चन नंबर फोर के सारे क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, कोई इसमें समस्या आपको नहीं होगी। एक क्वेश्चन इसमें मुझे थोड़ा सा अलग दिख रहा है, वो मैं आपको सॉल्व करके दिखा देता हूं। बाकी क्वेश्चन नंबर फोर में यहाँ पर कई सारे पार्ट्स दिए गए हैं डियर स्टूडेंट्स, उसको आप लोग पीडीएफ से देख करके सॉल्व करेंगे। और किसी क्वेश्चन में अगर आपको प्रॉब्लम होती है, आपको नहीं समझ में आता है, तो कमेंट सेक्शन तो आपके लिए खुला ही है, आप उसको बताइएगा, उस क्वेश्चन को मिल के सॉल्व किया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, इसका क्वेश्चन नंबर फोर का एक फिफ्थ पार्ट है जो थोड़ा सा अलग है। लिखा है बच्चों x plus y plus two x plus three y plus three x plus five y, ठीक है, plus dot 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 plus x plus y पदों तक, पदों तक, मतलब इतने पद हैं। ठीक है, तो ये पदों की संख्या है जो यहां पर दी गई है, ध्यान रखिएगा ये पदों की संख्या है, ये अंतिम पद समझने की इसकी गलती मत करिएगा। तो देखिए ध्यान से, आप बोलेंगे दी गई एपी में, दी गई एपी में जो एपी दी गई इसमें प्रथम पद कितना है, x प्लस वाई है, ये प्रथम पद हो गया, समझ आया। अब देखो इसका सार्वांतर d निकालो, two x plus three y में से x y घटा दो, तो d इक्वल टू कितना मिलेगा आपको, ध्यान से x प्लस टू वाई, ये आपको क्या मिल गया, d मिल गया। नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, x plus y, x plus y पदों तक का योगफल डियर स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। नाउ अब आप क्या करिए, फार्मूला लगा दीजिए। Formula S n equal to n by two, two a plus n minus one into d, ये फार्मूला अप्लाई कर दीजिए। यहाँ पर क्या मिलेगा, S n equal to n की वैल्यू देखिएगा x plus y by two हो जाएगा, टू देखो टू इंटू ए की वैल्यू कितनी है, एक्स प्लस वाई प्लस इसकी वैल्यू कितनी है, x plus y minus one, और डी कितना है बच्चों, डी है आपका एक्स प्लस टू वाई। बस इसी को आप क्या करेंगे, सिंप्लीफाई कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा, कट पिट जाएगा और आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं और इसका आंसर आप लोग आराम से निकाल सकते हैं। थोड़ा सा जो भी आएगा आप सिंप्लीफाई कर लीजिएगा, वही आप इसको आंसर आएगा। सिंप्लीफाई करने पर मैं आंसर लिख देता हूँ क्या रहा है, एस एन इक्वल टू यहाँ पर आंसर आएगा x plus y by two आएगा और ब्रैकेट के अंदर आएगा dear students x square plus two y square आएगा plus three x y plus three x y plus x, यही आंसर आएगा। बाकी आप इसको मल्टीप्लाई करके चेक कर लीजिएगा कि आपका आंसर कितना आएगा। ठीक है, क्लियर हो गया, समझ आ गया क्वेश्चन? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप आप लोगों को यह समझ में आ गया। ठीक है, मिटाया जाए, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और उसको भी हम लोग डियर स्टूडेंट्स क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। आज का जो लेक्चर था ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि इसमें हम लोगों ने एक नए फार्मूले का डेरिवेशन किया है, एक नए फार्मूले को समझा है, इसलिए ये लेक्चर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब मैं इस लेक्चर को यहीं समाप्त करूंगा, लेकिन कुछ क्वेश्चंस आप लोगों को आज टास्क में दूंगा जिसको आप लोगों को सॉल्व करना होगा। देखिए ध्यान से, पहला क्वेश्चन आप नोट करिएगा, एक से सौ तक दो से विभाज्य विभाज्य संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। ये पहला क्वेश्चन है। एक से सौ तक की उन सभी संख्याओं का योगफल ज्ञात करना है जो दो से डिविजिबल हैं, जो टू से डिवाइड होती हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और लिख लीजिएगा, लिखेंगे एक से एक हजार तक या एक से एक तथा, इसे लिखो एक तथा एक हजार के मध्य पांच से विभाज्य, पांच से विभाज्य संख्याओं की संख्या एवं उनका योगफल ज्ञात कीजिए। ये हमारे पास दो क्वेश्चन हैं जो आज के टास्क में है, ठीक है, और इसको आप लोगों को सॉल्व करना है। हिंट बिल्कुल नहीं दूंगा, आप इसके पहले भी समांतर श्रेणी पढ़ चुके हैं क्लास टेंथ में भी, है ना, और इलेवेंथ में जो बच्चे हमारे पढ़े होंगे उन्होंने भी पढ़ा है, तो आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। शब्दों को ध्यान दीजिएगा, एक से सौ तक, मतलब इसमें एक और सौ भी इंक्लूडेड रहेंगे अगर वो कंडीशन को फॉलो करते हैं तो। एक से सौ तक दो से विभाज्य संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए, पहला है। दूसरा है एक तथा एक हजार के मध्य, मतलब इसमें एक हजार इंक्लूड नहीं होगा, एक हजार इसमें शामिल नहीं होगा। पांच से विभाजित संख्याओं की संख्या एवं उनका योगफल, मतलब ऐसी कितनी संख्याएं होंगी जो एक और एक हज़ार के मध्य होंगी और वो पाँच से कटेंगी, ये आपको पता करना है कितनी संख्या है, मतलब नंबर ऑफ नंबर्स हमें फाइंड करना है। फिर उन सब का हमें डियर स्टूडेंट्स क्या करना है, योगफल ज्ञात करना है कि उनका योगफल कितना होगा। ठीक है, यह दोनों क्वेश्चन आप लोग जरूर से जरूर सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके मुझे कमेंट सेक्शन में डियर स्टूडेंट्स इसका आंसर जरूर से जरूर बताएंगे, तभी मुझे लगेगा कि आप लोग लोगों ने लेक्चर को, इससे कंफर्म हो जाए कितने सारे स्टूडेंट्स हमारे लेक्चर को लास्ट तक देख रहे हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स ऐसे हैं। जब मैंने फर्स्ट लेक्चर स्टार्ट किया था तो वहाँ पर आपका जो उत्साह था, आपका वो जुनून था, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। लेकिन अभी मैं प्रीवियस लेक्चर में आप लोगों की संख्या को नोट कर पा रहा था तो उसमें आधे बच्चों का जो जुनून है वो कम हो चुका है। आ रहे हैं, अच्छा लेक्चर चल रहा है, देख के चले जा रहे हैं, तो वो आप लोग बहुत ही ज़्यादा अपना लॉस कर रहे हैं। मैं स्टार्टिंग में ही बताया था कि जब स्टूडेंट्स फर्स्ट सेमेस्टर में आते हैं तो फर्स्ट सेमेस्टर में उन्हें ये फील होता है, उन्हें ये एहसास होता है कि ये सारी चीज़ें तो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। अप्लाइड मैथ फर्स्ट, इसको तो हम लोगों ने टेंथ में ही पढ़ा, इसको तो हमने इलेवेंथ में ही पढ़ा, इसको अगर हम नहीं भी पढ़ेंगे तो हमारा काम चल जाएगा। फिजिक्स में तो बड़े आसान आसान क्वेश्चन है, अगर इसको हम नहीं भी पढ़ेंगे तो हमारा काम चल जाएगा, ऐसा हमारे स्टूडेंट्स सोचते हैं और उससे उनका बहुत ही ज़्यादा लॉस हो जाता है, उनकी मेरिट कहीं ना कहीं डाउन हो जाती है, जिससे बाद में उन्हें पछताना पड़ता है। सो डियर स्टूडेंट्स, आप इसमें से किसी भी सब्जेक्ट को हल्के में ना लें, सारे के सारे सब्जेक्ट आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सारे सब्जेक्ट को इक्वलिटी के साथ पढ़ाई करें जिससे आपको बेहतर अंक प्राप्त हो सकें। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।